Hello everyone, welcome to my channel. Hope आप लोग अच्छे होंगे और आप लोगों की तैयारी अच्छी चल रही होगी। जैसा कि आप लोगों को पता है कि बहुत जल्द sbi clerk का एग्ज़ाम होने वाला है और एग्ज़ाम क्रैक करने के लिए आपको एक सही स्टडी प्लान जो है वो फॉलो करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। मैं sbi clerk के लिए 2022 के लिए आपके लिए most important study plan share कर रहा हूँ जो आपके एग्ज़ाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे पहले बहुत सारे वीडियोस अपलोड हो चुके हैं। जो भी नए स्टूडेंट हैं अगर फॉलो कर रहे हैं तो डे वन से जाकर फॉलो करें, क्योंकि बहुत सारी ऐसी बात जो बताई गई है वहाँ पे जो आप लोगों को एग्ज़ाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये सिर्फ to do list नहीं है, इसके अंदर बहुत सारे एग्ज़ाम के इंपॉर्टेंट टिप्स बताए जाते हैं जो आपके एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाले हैं। छोटा-छोटा जो मिस्टेक्स होते हैं, जो गलती होते हैं, जो बहुत सारे स्टूडेंट लोग करते हैं, वो गलती यहाँ पे मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ वीडियो में। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर देखिएगा, तभी आप लोगों को कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल पाएगी। तो चलिए देखते हैं sbi clerk 2022 to do list day seven. आज डे सेवन हम लोग देखने वाले हैं। चलिए देखते हैं कि कौन-कौन सा टॉपिक आज आप लोगों को कवर करना है। आप टाइम में थोड़ा बहुत एडजस्ट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, बट जो भी टॉपिक्स दिए गए हैं उसे चेंज मत करिएगा क्योंकि बहुत सोच समझ कर बनाए गए हैं। देखिए स्लॉट वन में सबसे पहले आप लोगों को सात और ग्यारह बजे के बीच में सबसे पहले ये सेक्शन आप लोगों को कवर करना है। ज़्यादा नहीं, बीस मिनट टाइम दीजिएगा तो ये कवर हो जाएगा। आप लोगों को टेबल अच्छे से याद होना चाहिए, क्यूब अच्छे से याद होना चाहिए, स्क्वायर अच्छे याद होना चाहिए और परसेंटेज फ्रैक्शन वैल्यू जो है ये याद होना चाहिए। ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ से जो भी आप लोगों को क्वेश्चन देखना, देखने को मिलेगा जो आप लोगों का अर्थमेटिक सेक्शन में या कैलकुलेशन सेक्शन में, तो आप लोगों को यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को मिलेगा। आप कम टाइम में सॉल्व कर सकते हैं और बैंक एग्जाम में कम टाइम में सॉल्व करना बहुत ही ज़्यादा आपके लिए beneficial होने वाला है। साढ़े सात और साढ़े नौ बजे के बीच में आप लोगों को न्यूज़पेपर रीडिंग करना है। न्यूज़पेपर में द हिंदू आप पढ़ सकते हैं, जहाँ पे आप लोगों को एडिटोरियल पे फोकस करना है और जो भी आप लोगों को इंपॉर्टेंट वर्ड मिले उसे नोट डाउन कर लेना है, क्योंकि बहुत बार ऐसा देखा गया है जो एडिटोरियल हो या फिर वोकैब हो आपको एग्जाम में डायरेक्ट देखने को मिल जाती है। देखिए अब जो भी नए स्टूडेंट हैं मैं उनके लिए आप लोगों को बता दे रहा हूँ, शुरुआत में आप लोगों को रीडिंग करने में प्रॉब्लम होगा, समझ में नहीं आएगा तो आप निमिषा मैम को फॉलो कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा नहीं, दस से पंद्रह दिन फॉलो कर लीजिएगा। जब एक बार हैबिट हो जाएगा तो फिर कोशिश करिएगा खुद से पढ़ने के लिए और खुद से वोकैब याद करने के लिए, क्योंकि जब तक आप खुद से नहीं करिएगा तब तक आपको इस सेक्शन में आप लोगों को इम्प्रूवमेंट देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये जो सेक्शन है ये खुद का काम है आप लोगों को करना, कोई टीचर आपको हाथ पकड़ के नहीं करवा सकता है। प्रैक्टिस आप लोगों को आरसी करना है, क्लोज टेस्ट करना है, पीक्यूआरएस करना है। ये सेक्शन अगर आप रीडिंग करने के बाद ये सेक्शन कवर अप कर लेते हैं तो बहुत ही ज़्यादा आप लोगों के beneficial होने वाला है। बहुत सारे आपको साइट्स मिल जाएंगे, गूगल पे मिल जाएंगे या बहुत सारे ऐप मिल जाएंगे जहाँ से आप ये सेक्शन को प्रैक्टिस कर सकते हैं।
अगर ये सेक्शन आप बस इतना ही कर लेते हैं तो इंग्लिश सेक्शन में आप इजीली 15 से 20 नंबर गेन कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा स्कोर है अगर आप ये सेक्शन में इतना नंबर गेन कर लेते हैं तो। अब 9:45 से 11 बजे के बीच में आप लोगों को करेंट अफेयर का वीडियो देखना और पीडीएफ फॉलो करना। देखिए करेंट अफेयर के लिए हमेशा दो सोर्स फॉलो करें आप, एक चाहे तो वीडियो डिटेल फॉलो कर सकते हैं, जो भी आप लोगों को जहाँ से भी अच्छा लगे आप उसे फॉलो कर सकते हैं, और एक पीडीएफ सोर्स जरूर रखिए और कोशिश करिए कि शॉर्ट नोट्स भी बना ले। अगर आप बना लेते हैं तो आपको एग्जाम के लास्ट टाइम में रिवीजन करने के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि आप लोगों को पता है कि प्री के बाद जो मेंस का टाइम है वो आप लोगों को ज़्यादा टाइम नहीं मिलता है, तो अगर आपके पास शॉर्ट नोट्स रहेगा तो आप अच्छे से रिवाइज कर सकते हैं। स्लॉट टू में आप लोगों को साढ़े ग्यारह और साढ़े बारह बजे के बीच में, साढ़े बारह नहीं कम से कम इसको आप डेढ़ बजे तक ज़रूर टान लीजिएगा, इंक्रीज़ कर लीजिएगा, क्योंकि अब आप लोगों को, को थोड़ा और अपना एफर्ट ज़्यादा करना है। तो आप देखिए यहाँ से आ, आप लोग अप्रोक्सीमेशन से बीस क्वेश्चन करना है और प्रॉफिट एंड लॉस से बीस क्वेश्चन करना है। जब भी क्वेश्चन करें थोड़ा मेंस लेवल्स के, हाई लेवल्स के क्वेश्चन करें ताकि वो भी कवर अप हो जाए। बहुत सारे क्वेश्चन जो है आपको पी डी एफ्स जो है मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, तो आप वहाँ से भी फॉलो कर सकते हैं। स्लॉट थ्री में आप लोगों को तीन और पाँच बजे के बीच में आप लोगों को one twenty rules by Nimisha ma'am cover करना है। देखिए मैम का ये वीडियो आपको मैम के यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा, जहां मैम बहुत अच्छे से समझाई है, और इसका पीडीएफ जो है वो मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, तो आप इसे बिल्कुल भी करना ना भूलें, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर जो इंग्लिश में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन है मार्क्स इंक्रीज़ करवाने में तो ये सेक्शन है। जब तक आप वन ट्वेंटी रूल्स ऑफ ग्रामर नहीं पढ़िएगा आपको ग्रामर समझ में नहीं आएगा, आप टैकल नहीं कर पाइएगा। तो जितना जल्द हो सके ये कवर अप कर लीजिए, मैं दो तीन दिन टाइम दूंगा, तब तक आप इसे कर लीजिएगा। अगर आप शॉर्ट नोट्स बना लेते हैं तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। स्लॉट फोर में आप लोगों को साढ़े पाँच और साढ़े सात बजे के बीच में इनपुट आउटपुट का कॉन्सेप्ट देखना है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और आपका मेंस में ये आप, आप लोगों को टॉपिक जो है वो पूछा जाता है। स्लॉट फाइव में आप लोगों को नौ और दस बजे के बीच में जो कुछ भी आप पढ़ें उस उसको एक बार रिवाइज ज़रूर कर लें, जैसे कि करेंट अफेयर हुआ, वोकैब हुआ, या जो भी आप कॉन्सेप्ट वीडियो पढ़े एक बार रिवाइज कर लेंगे तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बेनिफिशियल रहेगा। बाकी आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ सकते हैं और क्वेरीज के लिए आप मुझे इंस्टा पे भी मैसेज कर सकते हैं। वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, अभी के लिए बाय, थैंक यू.